How are you all doing? I hope आप लोग सब अच्छे से हों। जैसा कि आप लोग जानते हैं, मेरा नाम अंकिता लाल है और मैं आप लोगों को NCERT biology पढ़ा रही हूँ। आज का हम लोग का चैप्टर है chapter number seven, transportation in animal and plants. आप लोग जानते हैं हम लोग क्लास सेवेंथ में पहुँच चुके हैं। तो ये चैप्टर जो आज हम करने वाले हैं, इसके बारे में पहले थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दे दूँ। ये चैप्टर ना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ना एग्जाम में स्पेशली बीपीएससी में ना ब्लड से ट्रांसपोर्टेशन में हम ब्लड वगैरह ही पढ़ेंगे, आपको आगे पता चलेगा, से काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं, ह्यूज नंबर ऑफ चंक। और ऐसे भी इंफॉर्मेशन के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे दूसरे क्वेश्चंस भी सॉल्व हो जाएंगे बायोलॉजी के, एनिमल फिजियो से रिलेटेड। ये हम लोग ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ रहे हैं, ह्यूमन की पूरी जो प्रोसेस होती है उसको पढ़ रहे हैं, ठीक है। अलग अलग सिस्टम्स हमने पढ़ लिया अभी, तो अब हम ट्रांसपोर्टेशन में आ चुके हैं, ठीक है। अच्छा, आप लोगों को पता है आप लोगों को क्या करना है, NCERT की बुक सामने खोल के रखनी है ताकि हमें पता चले कि हमने NCERT कवर किया है, हमें भी अच्छे से क्रेडिबिलिटी मिलेगी। उसके अलावा आप लोगों को कंसंट्रेशन के साथ पढ़ना है, ये तो आप लोग जानते ही हैं, और ख़ुद के रनिंग नोट्स बनाने की कोशिश करनी है फटाफट वाले, ताकि रिवाइज जल्दी हो जाए। चलो, अब मेरे को जो बातें करनी थी मैंने कर ली, अब हम स्टार्ट करते हैं। Okay, so our chapter is transportation in plants and animals. तो सबसे पहले जब हम NCERT के पहले पैराग्राफ में जाते हैं तो वहाँ हमें एक पिक्चर दिखती है, ठीक है। इसमें आपको हार्ट, वेन, आर्टरी ये सब चीज़ें दिखी, दिखाई गई हैं और ये आप लोग देखेंगे यहाँ पे आर्टरीज रेड कलर से दिखाई गई हैं और वेन्स ब्लू कलर से दिखाई गए हैं, ठीक है। ये आपको पर्सपेक्टिव देने के लिए कि हम क्या पढ़ने वाले हैं। चलिए, सो एनिमल्स नीड टू, हमने ये देखा कि वी नीड फूड, हमने प्रीवियस क्लासेस में हमने देखा हमें खाने की ज़रूरत है, हमें पानी की ज़रूरत है, किस चीज़ के लिए, सर्वाइवल के लिए। लेकिन अगर ये खाना वगैरह हमने ले लिया और ये ट्रांसपोर्ट ही नहीं हुआ बॉडी के पार्ट्स में, क्योंकि हर बॉडी को मैंने आप लोगों को बताया था जब आप वो चैप्टर पढ़े थे, हर ऑर्गन को की अपनी नीड होती है, तो उसको ट्रांसपोर्ट भी तो कराना ज़रूरी है, है कि नहीं। तो उस ट्रांसपोर्टेशन के लिए एक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम होता है हमारी बॉडी में, वो आज हम देखने वाले हैं और बाकी एनिमल्स की भी हम देखेंगे, बट ह्यूमन की हम लोग डिटेल में देखेंगे। और उसके अलावा जब वेस्ट प्रोडक्ट होती हैं, जब हमारा सेल कुछ काम कर रहा हो तो उसके कुछ ना वेस्ट प्रोडक्ट्स भी निकलते हैं, जो वेस्ट प्रोडक्ट है उसको भी ट्रांसपोर्ट करने की ज़रूरत है, तो उसके लिए भी ये सर्कुलेटरी सिस्टम चाहिए। अभी क्या है, सर्कुलेशन किसका हो रहा है, यहाँ पे ऑक्सीजन का सर्कुलेशन होता है और भी बहुत सारी चीज़ों का सर्कुलेशन होता है, ठीक है। तो उसको हम डिटेल में देखेंगे। तो चलिए अच्छे से स्टार्ट करते हैं। Transportation in plant and animal, all organisms need what, food, water and oxygen हमने देख लिया, एंड देन ट्रांसपोर्टेशन भी हमने देख लिया। आज जो हम लोग करेंगे वो है circulatory system in humans. Circulatory का मतलब होता है सर्कुलेशन, सर्कुलेट होना, इधर से उधर जाना, इसका सिस्टम, ठीक है। तो कुछ सिस्टम है तो उसका कंपोनेंट होगा, किसी चीज़ से मिलकर कोई सिस्टम बनता है, इकलौती चीज़ों से तो बनता नहीं है। तो सर्कुलेटरी सिस्टम में आ जाता है ब्लड, ब्लड वेसल्स और हार्ट। इसको हम लोग अच्छे से डिटेल में देखेंगे। ब्लड वो चीज़ है जो सर्कुलेट करवाती है सामान को, जिस जगह से वो सर्कुलेट होता है, जिससे ब्लड बहता है वो ब्लड वेसल्स है, और जिसका काम है ये सबको देखना, मैनेज करना, वो हार्ट है। तीन चीज़ें, तीन तरह का काम।
तो हम लोग स्टार्ट करेंगे सबसे पहले ब्लड से। सबसे पहले हमने जो पढ़ना है वो है ब्लड। तो ब्लड में जब हम लोग स्टार्ट करते हैं तो we see that blood is what? Blood is a fluid, ठीक है, ये वर्ड आपको एक एक चीज करके बताऊंगी, जो फ्लो करता है हमारी ब्लड वेसल से। ब्लड के भी कंपोनेंट है, ठीक है। ब्लड में होता है plasma, red blood cells, W white blood cells और प्लेटलेट्स। अब मैं आप लोगों को बताती हूँ ये चीज़ें हैं क्या, ठीक है। तो ब्लड जो है फ्लूइड तो है, बट आपको याद रखना है फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है ये, ठीक है, कनेक्टिव टिश्यू है, काम ही है इसका कनेक्शन करवाना, तो connective tissue. What connective tissue? Fluid connective tissue. Exam में अगर दिख जाए कि ब्लड इज what, option में रहे सेल, टिश्यू, ऑर्गन, तो आपने याद रखना है इट इज़ अ टिश्यू, ठीक है। एग्जाम में ऐसे दे देते हैं और कंफ्यूज भी हो जाते हैं हम। ओके, अब आपने अगर हम ब्लड को डिवाइड करके देखें तो ब्लड जो है ना मेनली दो पार्ट में डिवाइडेड होता है। एक होता है प्लाज्मा और दूसरी होती हैं कॉर्पसल्स, ठीक है। ये हम डिवाइड करते हैं, ये कोई ऐसे हमारी बॉडी में डिवाइड होकर नहीं आया, हम डिवाइड करते हैं हमारी ईज़ के लिए, हमारी आसानी के लिए। तो जब प्लाज्मा की बात करते हैं तो प्लाज्मा कितना परसेंट होता है, कॉर्पसल्स कितना परसेंट होता है? प्लाज्मा अराउंड सिक्सटी परसेंट होता है हमारी बॉडी में और बाकी के अराउंड फोर्टी परसेंट कॉर्पसल्स। कॉर्पसल्स को सेल्स भी कहते हैं, सेल का ही फैंसी सा शब्द है कॉर्पसल्स, ठीक है। अब जब हम ब्लड की बात करते हैं तो ब्लड के टाइप होते हैं, ठीक है, ये सॉरी कॉर्पसल्स की बात करते हैं तो इसके टाइप होते हैं तीन तरह के, रेड ब्लड सेल्स या कॉर्पसल्स, वाइट ब्लड सेल्स या कॉर्पसल्स, और तीसरे होते हैं इसमें प्लेटलेट्स, ठीक है। अभी देखो आप लोगों को तो ये NCERT ने बता दिया, पर एग्जाम में क्या होगा ना, कंफ्यूज करने के लिए कभी-कभी ये ना आरबीसी रेड ब्लड सेल्स नहीं देके आपको एरिथ्रोसाइट्स दे देंगे, ठीक है, एरिथ्रोसाइट्स। आपको डब्ल्यूबीसी दे के नहीं दे के ल्यूकोसाइट्स दे देंगे, और आपको प्लेटलेट्स नहीं दे के थ्रोम्बोसाइट्स दे देंगे। तब ना कंफ्यूज नहीं होना ये क्या है, ये इन्हीं का दूसरा नाम है। जब भी किसी चीज़ में एरिथ्र, एरिथ्रियम या एरिथ्रा लगा रहता है तो वो रेड से रिलेटेड होता है, इसीलिए आरबीसी। ल्यूकोसाइट में जो ल्यूको होता है, तभी ल्यूकेमिया बीमारी का नाम आपने सुना होगा, ये जो होता है ना ये कैंसर होती है, ब्लड कैंसर होती है ल्यूकेमिया। तो इससे आप याद रख सकते हैं ये वाइट ब्लड सेल्स का नंबर ऐसे जो है ना इंक्रीज सा हो जाता है, तो वो वाली। तो ये देख लिया हमने। कैंसर जब भी आपको कहीं पे दिखे ना तो कैंसर का सिंपल सा मतलब होता है, मैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन बता रही हूँ आपको, कैंसर का सिंपल सा मतलब होता है abnormal growth of cells. Abnormally कुछ ग्रो कर जाए तो वही कैंसर बन जाता है। कुछ भी चीज़ बोलते हैं ना, excess of anything is harmful. चलिए तो हमने ये देख लिया। अब हम क्या देखने वाले हैं, हमने प्लाज्मा देख लिया, कॉर्पसल्स। अब हम बात करेंगे प्लाज्मा। प्लाज्मा क्या होता है? प्लाज्मा जो है ना वो बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, क्योंकि प्लाज्मा ही होता है जिसके अंदर ये सेल सस्पेंडेड होती हैं, ठीक है। प्लाज्मा जो है ना वो फ्लूइड पार्ट है। प्लाज्मा का कॉम्पोजिशन भी मैं आप लोग को इधर ही बता देती हूँ, क्योंकि ये ना इंपॉर्टेंट है, ये आ जाएगा। चलो मैं आपको प्लाज्मा का कॉम्पोजिशन बताती हूँ। तो जब हम प्लाज्मा की कॉम्पोजिशन की बात करते हैं, यहाँ मैं लिख देती हूँ आप लोगों के लिए, प्लाज्मा का कॉम्पोजिशन की जब हम बात करते हैं तो इसमें होता है हमारा 90% वाटर, 90% इसमें पानी होती है, ठीक है। उसके बाद इसमें जो है वो 7% प्रोटीन होता है, 7% प्रोटीन, और बाकी के बचे होते हैं सॉल्ट, ठीक है। अभी देखो, मैं हमेशा बोलती हूँ ना पानी क्यों इंपॉर्टेंट है, पानी आप देख रहे हो कितना इंपॉर्टेंट पार्ट है प्लाज्मा का, वो 90% वाटर होता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है प्लाज्मा। प्लाज्मा का फंक्शन होता है ट्रांसपोर्ट करवाना, किसका, हार्मोन, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट, इन सब का एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक। तो मैं इसका यहाँ पे थोड़ा फंक्शन लिख देती हूँ कॉमा में। प्लाज्मा का फंक्शन क्या है, तो ये ऐसे मैं लिखती हूँ फंक्शन, आप लोग समझ जाएंगे। फंक्शन जो होता है प्लाज्मा का वो होता है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ सब्सटेंसेस, यही काम ही है इनका, ट्रांसपोर्ट करना, ट्रांसपोर्टेशन करना हॉर्मोन्स का, फूड का, डाइजेस्टेड फूड, अलग अलग चीज़ों का, हॉर्मोन्स, हॉर्मोन्स एटसेट्रा ट्रांसपोर्टेशन करवाते हैं। तो ये हमने प्लाज्मा का फंक्शन देख लिया। अब चलो आगे बढ़ते हैं। अभी देखो मेजर रोल क्या है, transport of substances like digested food हमने बात करी यहाँ पे, स्मॉल इंटेस्टाइन से, from the small intestine to other part of the body, और इसके अलावा ऑक्सीजन। हमने इससे पहले रेस्पिरेशन पढ़ा था। NCERT में कोई भी चैप्टर की जो क्रोनोलॉजी होती है ना, कि इस चैप्टर के बाद के बाद ये, ये इसलिए होता है ताकि पीछे के चैप्टर से आगे के चैप्टर समझ में आए। तो इसलिए इससे पहले हमने क्या पढ़ा था लास्ट क्लास में, रेस्पिरेशन। ओके, तो देखो जो हमने देखा था कि लंग्स में जो ऑक्सीजन हम लोग ब्रीथ करके लेते हैं उसको ट्रांसपोर्ट भी तो करवाना है हर बॉडी पार्ट को, तो ये ट्रांसपोर्टेशन का काम करता है। ये ट्रक जैसा है हमारा ब्लड, ये एक जगह से दूसरी जगह लेके जाता है, जैसे सब्जियाँ ट्रक से जाती हैं। उसके अलावा वेस्ट का रिमूवल भी करवाते हैं, कितना इंपॉर्टेंट पार्ट है। वेस्ट रह गया तो प्रॉब्लम हो जाएगी, जानते ही आप लोग। हमने देख लिया था कि प्लाज्मा में एक फ्लूइड होता है जिसको, सॉरी ब्लड में एक फ्लूइड होता है प्लाज्मा, जिसके अंदर सेल सस्पेंडेड होती है, यानी सेल पड़ी रहती हैं। सेल्स का हमने देख लिया चालीस परसेंट, प्लाज्मा साठ परसेंट। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग सारे सेल टाइप से। पहले हम लोग आरबीसी की बात करेंगे, जिसको मैंने क्या कहा था, एरिथ्रोसाइट। तो आरबीसी जो होता है उसको आरबीसी में रेड कहाँ से आता है, क्योंकि रेड इसमें कलर का ये दिखता है। और क्यों दिखता है, क्योंकि इसमें एक रेड पिगमेंट पिगमेंट होती है इसमें, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं हीमोग्लोबिन, तभी ये रेड कलर का दिखता है। इसको मैं अंडरलाइन कर देती हूँ, ऐसे तो ऑलरेडी हाईलाइटेड है हीमोग्लोबिन। चलिए, अभी आपने सोचा कि हीमोग्लोबिन भी रेड क्यों है, ये चीज़ एक्स्ट्रा चीज़ है जो मैं आपको बताऊंगी, तभी तो ये क्लास है हमारी, ताकि हम more than import more than what is given in NCERT will get to know, ताकि एग्जाम में कोई क्वेश्चन इस टॉपिक से ना छूटे। चलो, हीमोग्लोबिन जो है ना, उसमें जो हीम होता है दो पार्ट से बना होता है, हीम प्लस ग्लोबिन। ही ग्लोबिन जो है ना वो एक प्रोटीन होता है, और हीम जो होता है, haem is the iron part, ठीक है, और इस वजह से इसमें जो है वो रेड कलर आ जाता है। तो ये हमने देख लिया हीमोग्लोबिन के बारे में। हीमोग्लोबिन जो होते हैं हीमोग्लोबिन का क्या काम है? एक तो रेड कलर देना, सिर्फ रेड कलर ही देना काम है नहीं, उससे भी इंपॉर्टेंट कुछ काम है, वो ये है कि हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ बाइंड करता है और यही ऑक्सीजन जो है पूरी बॉडी पार्ट में पहुंच जाता है और अल्टीमेटली सारे सेल्स में पहुंच जाता है। यानी हीमोग्लोबिन नहीं होगा तो ऑक्सीजन नहीं जाएगा, सोचो कितना इंपॉर्टेंट पार्ट है। और ये हीमोग्लोबिन की वजह से ही ब्लड रेड होता है, ये तो हमने देख ही लिया। इसके अलावा अगर हम लोग नीचे जाएं, डब्ल्यूबीसी पढ़ने से पहले और भी कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें मैं आपको ब्लड के बारे में बता देती हूँ। जब हम लोग ह्यूमन की बात कर, ऐसे सॉरी आरबीसी की बात करते हैं ना, तो आरबीसी में ना कोई न्यूक्लियस नहीं होता है। आरबीसी हैज़ नो न्यूक्लियस। ये भी तो एक सेल है ना, और सेल में तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि न्यूक्लियस हो, बट इसमें कोई न्यूक्लियस नहीं होता। मैंने आपको सेल के पार्ट्स भी बताए थे, लेकिन इसमें एक्सेप्शन है, ठीक है। एक्सेप्शन दो एनिमल है, ये आप लोग याद रखेंगे। यही सब बनता है क्वेश्चन, क्वेश्चन के लिए इसको बोलते हैं ताज़ा मसाला। Okay, so one is x, one is camel and दूसरा इज़ लामा। ये दोनों एनिमल है। लामा को गूगल करिएगा आप लोग, ठीक है, ये आप देखिएगा, आपको अच्छा लगेगा। चलो आरबीसी के बारे में हमने देख लिया कि इसमें दूसरी चीज़ कि आरबीसी फॉर्म कहाँ होता है, तो RBC is formed in bone marrow, तभी बोन्स इतनी इंपॉर्टेंट है। हमने ये भी देख लिया था प्रीवियस चैप्टर में कि बोन कितना इंपॉर्टेंट है, बोन की फंक्शन में स्केलेटल सिस्टम की बता रही थी, तो मैंने आप लोगों को बताया था कि बोन जो है ब्लड फॉर्मेशन के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो बोन मैरो, बोन के अंदर होता है ये मैरो। बोन मैरो का मतलब ये होता है बोन होती है, ठीक है, ये अगर बोन है आपका तो इस बोन के अंदर, सॉरी बोन जैसा दिख रहा है या नहीं I don't know, bone के अंदर होता है जो स्ट्रक्चर्स को बोन मैरो बोलते हैं, ठीक है। हमने देख लिया यहीं पे आरबीसी बनती है। आरबीसी की बात करें तो आरबीसी जो है उसको उसका लाइफ स्पैन होता है, मतलब इसकी भी ज़िंदगी होती है, जैसे हमारा लाइफ स्पैन है सौ साल, इनका भी लाइफ स्पैन है। इनका लाइफ स्पैन होता है, लाइफ स्पैन होता है ट्वेंटी से वन ट्वेंटी डेज़, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप लोग दिमाग में रखें, सोच रहे कितना कम है, ये सौ बीस से एक सौ बीस दिन ही है, ठीक है, ये इसका लाइफ स्पैन हो गया। अब हम लोग बात करेंगे वाइट ब्लड सेल्स की, ठीक है। आरबीसी हमने देख लिया, डब्ल्यूबीसी जो है ये बड़े इंटरेस्टिंग चीज़ है, आप लोग इसको ना बिल्कुल ऐसे सुनो कि इमेजिन करके देखो तो आप लोग को बड़े अच्छे से याद हो जाएगा। हमने ना एकदम रटना नहीं है, सब समझना है। डब्ल्यूबीसी की बात करें तो वाइट ब्लड सेल्स है। वाइट क्यों होगा? क्योंकि पहली चीज़ तो इसमें हीमोग्लोबिन नहीं है, ठीक है, तो ये लाल तो होने नहीं वाला। दूसरी चीज़ इस वजह से इसमें वाइट ब्लड सेल्स बोलते हैं। इनका काम होता है फाइट करना जर्म्स के अगेंस्ट, ठीक है, जो प्रोटेक्शन में बहुत बड़ा रोल हो गया हीमोग्लोबिन डब्ल्यूबीसी का। डब्ल्यूबीसी के ना टाइप्स होते हैं, ठीक है, ये हम एक्स्ट्रा चीज़ें पढ़ रहे हैं। डब्ल्यूबीसी को भी कैटेगराइज करते हैं, इसके भी टाइप होते हैं। आरबीसी का कोई टाइप नहीं है, एरिथ्रोसाइट जो मैंने कहा था, थ्रोम्बोसाइट, प्लेटलेट्स, ये आप देख लिए, थ्रोम्बोसाइट लिखा है, एरिथ्रोसाइट लिखा है, ल्यूकोसाइट। डब्ल्यूबीसी के टाइप्स होते हैं और इसके टाइप ना न्यूक्लियस के बेसिस पे होते हैं। जैसे हमने देखा था आरबीसी में कोई न्यूक्लियस ही नहीं तो टाइप ही नहीं कर सकते, लेकिन डब्ल्यूबीसी में है। तो पहली चीज़ हम लोग क्या लिखेंगे, इट हैज़ न्यूक्लियस।
है कि नहीं? तभी तो हम इसको टाइप कर पा रहे हैं। It has nucleus, right. इसमें न्यूक्लियस होता है। इसमें न्यूक्लियस के बेसिस पे इसका चार टाइप होता है, ठीक है। पहला टाइप होता है इसका, एक मिनट, हाँ जी, पहला टाइप इसका होता है neutrophil, eosinophil, basophil, lymphocyte, monocyte. अब भी देखो कैसे शेप देखो आप इसकी न्यूक्लियस की, सबकी अलग अलग शेप है। इसकी आप देख रहे हो तीन लोब्स हैं, थ्री लोब्ड शेप है, ये न्यूट्रोफिल है। दो लोब्स हैं या हॉर्सशू शेप है, वो यूसिनोफिल है, जिसमें एक सिंगल है ऊपर की तरफ एक प्रोट्रूशन है, मतलब बाहर की तरफ निकला है, बेसोफिल है। लिम्फोसाइट है, मोनोसाइट है, बीन शेप्ड आपका मोनोसाइट हो गया, ठीक है। इनके अपने अपने रोल है, ये टाइप ऑफ लिम्फोसाइट इनका प्रोटेक्शन ही काम है ना, तो अलग अलग इन्फेक्शन से लड़ते हैं। जैसे जब आपको बहुत ज़्यादा एलर्जी हो जाएगी ना बॉडी में, जब आपको कोई बैक्टीरियल, जैसे एग्जांपल दे देती हूँ एक आपको, जब भी आपको कोई फंगल इन्फेक्शन हो गया या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, ठीक है, तो हमारी बॉडी में ना ये न्यूट्रोफिल बढ़ जाएगा, ठीक है। और न्यूट्रोफिल के बढ़ने से क्या होगा, हमें पता चल जाएगा कि भाई कोई इन्फेक्शन हुआ है। तो सोचो किस तरह से हमें, इसी तरह से ही हमें प्रोटेक्ट करते हैं, इस तरह से ये फाइट करते हैं इन्फेक्शंस को। और प्लेटलेट्स हम जानेंगे कि ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करते हैं, तो वो हम देखेंगे। नीचे यहाँ दी हुई हैं चीज़ें, आप पढ़ लेना, ओके। चलो जब प्लेटलेट की बात करते हैं, थ्रोम्बोसाइट्स की बात करते हैं, तो जब भी हमारे हाथ और पैर में कट लग जाता है तो वहाँ पे बाद में आप देखते हो कट लगने के बाद वो खुद हील हो जाता है, उसके ऊपर एक ब्राउन कलर का कोट आ जाता है, ठीक है। वो क्या होता है, वो प्लेटलेट्स की वजह से होती है। ये क्लॉटिंग है, ये जो ब्राउन क्लॉट है, ब्लड रुक गया, यहाँ से अब निकल नहीं पाएगा, तो इसको हम प्लेटलेट्स कहते हैं, ठीक है। तो चलो थोड़ा सा प्लेटलेट्स के बारे में भी इंपॉर्टेंट चीज़ें बता देती हूँ मैं, ताकि आप लोगों के लिए इन्फॉर्म। जब भी डेंगू होता है ना किसी को, तो ब्लड में सबसे पहले क्या गिरता है, प्लेटलेट्स का नंबर गिरता है। तो ये चलो मैं लिख देती हूँ, ड्यूरिंग डेंगी, डेंगी डेंगू आप जो भी बोल सकते हैं, एक्चुअली इसको प्रोनाउंस ना आ, डेंगी करते हैं, ठीक है। During dengue its number decreases. किसकी नंबर की बात करें, प्लेटलेट्स की बात करें, ठीक है। चलो हमने ये देख लिया प्लेटलेट्स के बारे में। उसके अलावा अगर प्लेटलेट्स की बात करें तो इसमें भी कोई न्यूक्लियस नहीं होता है, नो न्यूक्लियस, तभी तो हम इसको कोई बाइफर्केट नहीं कर रहे थे, कोई न्यूक्लियस नहीं होता है। उसके अलावा इसका लाइफ स्पैन जो होता है वो आठ से नौ दिन का होता है। कितना कम लाइफ स्पैन है, आप देख रहे हो, आठ से नौ दिन का। अच्छा चलो इसी हाथ लगे हाथों में आपको डब्ल्यू बी सी का भी लाइफ स्पैन बता देती हूँ। इसका लाइफ स्पैन, इसको मैं एल एस लिख रही हूँ, आप समझ जाना क्या है। इसका लाइफ स्पैन जो है वो थर्टीन से ट्वेंटी डेज़ है। तो सबसे ज़्यादा लाइफ स्पैन किस है एग्जाम में अगर आपको दिखा कि which blood cell has highest life span, तो आप क्या टिक करके आओगे, यस आरबीसी टिक करके आओगे, ठीक है। यही सब क्वेश्चन बनते हैं, कहीं से कुछ ऐसा डब्ल्यू वो नहीं होता। एक और इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को बता देती हूँ, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, कि आरबीसी is to WBC का रेशियो हमारी बॉडी में, हमारी बॉडी में आरबीसी इज टू डब्ल्यूबीसी का जो रेशियो है वो है six hundred is to one. ये आपको एग्जाम में एज इट इज़ दिख जाएगा, तो ये आप याद रखेंगे, ठीक है।
ये एक इन्फॉर्मेशन, ये जो जो चीज़ें मैंने एक्स्ट्रा लिखी ना बड़ी इंपॉर्टेंट है, एज इट इज़ क्वेश्चन आ जाते हैं। अब हम लोग जो मूव ऑन करें वो ब्लड वेसल्स पे। हमने देख लिया ब्लड, अब ब्लड को ले जाने के लिए कोई ट्यूब तो चाहिए होगी ना जिसके थ्रू हो जाएगा, तो वही ट्यूब होती है ब्लड वेसल्स, यहाँ लिखा भी हुआ है। ब्लड वेसल्स के भी टाइप होते हैं, आर्टरीज और वेन। आर्टरी जो है वो ऑक्सीजन रिच ब्लड लेके जाती है हार्ट से हर पार्ट ऑफ बॉडी में। हार्ट का काम, अब आपको इससे समझ आ गया क्या हार्ट का काम? हार्ट का काम है ऑक्सीजन ब्लड, ब्लड पंप करना, ब्लड में ऑक्सीजन पंप करना, ये हार्ट का काम है। लेकिन इससे सारी बॉडी के पार्ट पे लेकर कौन जाएगा? वो आर्टरी लेके जाएगी। अभी देखो, जब ब्लड फ्लो आर्टरी में होती है ना तो बहुत ही हाई प्रेशर पे होती है, और जब हाई प्रेशर है तो उसको झेलने के लिए किसी चीज़ पे प्रेशर, तो आपकी दीवार घर पे अगर बहुत ज़्यादा प्रेशर मार रहे हो तो दीवार स्ट्रांग होगी तभी तो उसको झेल पाएगी। इसी वजह से जो वॉल्स होती हैं आर्टरी के, आर्टरी जिससे बना वो थिक इलास्टिक वॉल की होती है, ठीक है। इलास्टिक इसलिए क्योंकि फ्लो भी तो करना ज़रूरी है, तो ये आपने याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि प्रेशर हाई होता है इस वजह से आर्टरी की होती है। चलो अब उसके बाद हम लोग वेन्स की बात करते हैं। वेन्स जो होती हैं वो कैरी करती है carbon dioxide rich blood from body to back to heart. अच्छा चलो इसमें तो आप समझ गए, इसमें ज़्यादा प्रेशर नहीं होगा, ऑक्सीजन रिच ब्लड है नहीं, कार्बन डाइऑक्साइड रिच है, तो थिन वॉल्स होगी। बट ना एक चीज़ जो काम की है वो आपको याद रखनी है कि वेन्स में वॉल्व्स होते हैं, ठीक है, याद रखना तो V for veins, V for valves भी रख सकते हो याद, लेकिन अभी अगर हम समझ जाएंगे ना क्यों होती है तो याद नहीं करने की जरूरत पड़ेगी। देखो जब हमें आर्टरीज में ब्लड, आर्टरीज से ब्लड पूरे बॉडी पार्ट में लेके जाना था, अलग-अलग बॉडी पार्ट में लेके जाना था, लेकिन वेन्स का काम दूसरा है, कार्बन डाइऑक्साइड कलेक्ट करके एक ही बॉडी पार्ट में लेके जाना है, वो है हार्ट। तो अगर डायरेक्शन ये भटक गया बीच में, कहीं और चला गया, तो हार्ट की जगह मान लो हमारे ब्रेन में चला गया कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड, तो सोच रहे हो कितनी प्रॉब्लम हो सकती है। उसी को रोकने के लिए वॉल्व होते हैं, वॉल्व एक गेट की तरह होता है जो ना एक ही डायरेक्शन में जाने के बजाय भैया तुमको इसी डायरेक्शन में जाना है, तो ताकि वो फ्लो करे ओनली टुवर्ड्स दी हार्ट, ठीक, इसी वजह से वेन्स में वाल्व होती हैं। हमने देख लिया। अब आर्टरीज के भी और छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइडेड होते हैं, आर्टरीज को और छोटे वेसल्स में डिवाइड कर देते हैं। वो जो छोटे वेसल्स होते हैं उसी को कैपिलरी बोलते हैं। ये बहुत ही पतली एक्सट्रीमली थिन ट्यूब्स होती हैं और ये ज्वाइन करती हैं कैपिलरीज वेन्स में और बाद में जाकर के ब्लड में एम्प्टी कर देती हैं। आर्टरीज का तो काम ही आप जानते हो, अल्टीमेटली हार्ट में जाके एम्प्टी करना। ओके सॉरी, वेन्स का तो काम ही है अल्टीमेटली आर्टरी में हार्ट में जाके एम्प्टी कर देना, मतलब खाली कर देना सब कुछ, ये वेन का काम है, आर्टरीज का काम दूसरा था। चलो अब ना हम एक चीज़ देखते हैं, चलो NCERT खोल के देखते हैं हमने क्या क्या देख लिया। हमने ब्लड देख लिया, हमने हीमोग्लोबिन, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स देख ली। अब हम पहुंच गए हैं यहाँ पर ब्लड वेसल्स। ब्लड वेसल्स भी हमने कंप्लीट कर लिया, हमने आर्टरी वेन देख ली। अब हम एक एक्टिविटी देख रहे हैं, एक्टिविटी 7.1। इसमें हम लोग पल्स के बारे में देख रहे हैं। आप लोग भी अपने ये अभी करके, अब बात जैसे हमारी क्लास चल रही है उस हिसाब से आप करते करते देख सकते हो। अपने जो है ना हाथों के पास, ठीक है, जो कलाई होती है वहाँ पे अपनी इंडेक्स फिंगर, माने कि इंडेक्स फिंगर पहली वाली उंगली और बीच वाली उंगली, इन दोनों को आप अपनी राइट हैंड पे, राइट हैंड पे प्लेस करो, इनर साइड पे लेफ्ट वाली कलाई पे, और आपको एक थ्रॉबिंग मूवमेंट फील होगा लेफ्ट वाली कलाई पे राइट हैंड के।
वो थ्रॉबिंग मूवमेंट को हम लोग थ्रॉबिंग माने धक धक की फीलिंग आएगी, इसको हम लोग पल्स बोलते हैं, ठीक है। पल्स का नंबर आपको काउंट करना है कि एक मिनट में कितनी बार पल्स बीट किया, उसको हम लोग कहते हैं पल्स रेट। एक नॉर्मल ह्यूमन का 72 से 80 बीट पर मिनट होता है, ठीक है। तो यानी अगर इससे ऊपर नीचे है तो आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। हार्ट के साथ कोई मजाक नहीं करना चाहिए। वैसे भी अभी भी हार्ट अटैक के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, आपने जिम में शादियों में भी सुना होगा। तो हार्ट हेल्थ की बहुत ज़्यादा हमें ध्यान रखनी है। We are here responsible citizen, right. चलो हम लोग रिस्पॉन्सिबल लोग हैं। ये हमने देख लिया 72 से 80 बीट होनी चाहिए। अब हम लोग हार्ट पे पहुंच गए, यही तो सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन है। हार्ट एक ऑर्गन है जो कंटिन्यूअसली बीट करता रहता है, क्योंकि इसका काम है पंप करना, किसको, ब्लड को पंप करना, ये ताकि ये ब्लड बाद में दूसरी पार्ट में जा सके जा सके। हार्ट होता कहाँ है, अभी आप एक फिगर में देखो जो NCERT में भी दी है, हार्ट हमारी चेस्ट में होता है, ये रहा चेस्ट कैविटी में होता है, ठीक है। और चेस्ट कहाँ पे, ये हमने उसमें स्केलेटन सिस्टम वाले चैप्टर में भी अच्छे से देखा था। चलो, तो जो हार्ट है वो हमारी चेस्ट कैविटी में है और जो है ना वो स्लाइटली जो है वो टिल्टेड टुवर्ड्स दी लेफ्ट. मैं फ़ोटो दिखाती हूँ, ये देखो, ये आप देख रहे हो, ये हमारा हार्ट है, ये स्लाइटली लेफ्ट की तरफ टिल्टेड होता है। देखो जो फोटो पिक्चर में किसी भी फोटो जब बनी होती है किसी भी बुक में, तो ये एक, एक नॉर्मल कॉमन सेंस आप लोगों के लिए बता रही हूँ। तो जो चीज़ राइट में दिख रही होती है ना वो हमारे लेफ्ट में होता है, तो इसको आप हमारा लेफ्ट मानना हमारी बॉडी में। ये देख लो लेफ्ट साइड में, ये राइट है तो लेफ्ट, लेफ्ट साइड में टिल्टेड होता है हमारा हार्ट थोड़ा सा, ठीक है। ये हमने देख लिया, ये भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में आ जाता है। और अगर हम साइज़ शेप की बात करें कितना बड़ा है हमारा हार्ट, तो अपनी मुट्ठी बनाएं, फिस्ट बनाएं, और मुट्ठी जितनी बड़ी है उतना ही बड़ा हार्ट है, इतना सही है। अभी देखो क्या है, हार्ट में बहुत इंपॉर्टेंट काम हो रहा है। हार्ट में ऑक्सीजन वाला ब्लड जा रहा है, कार्बन वाला आ रहा है। अगर ये मिक्स हो गया तो प्रॉब्लम हो जाएगी। एक तो वेन ने काम कर दिया अपना, दूसरा हार्ट को भी तो काम करना है, इसी वजह से हार्ट में चैम्बर्स होते हैं ताकि मिक्सिंग ना हो पाए। और ये मिक्सिंग अवॉइड करने के लिए चार तरह के चैम्बर होते हैं हमारे हार्ट में। दो अपर चैम्बर होता है, दो लोअर चैम्बर होता है। ये देख लो इस तरह से, ये ये हार्ट नहीं होता है, ठीक है, ये आप लोग बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं, हम लोग ये हम लोग नहीं जाने। हार्ट में चार चेम्बर्स होती हैं, दो ऊपर की चेम्बर होती हैं, दो नीचे की होती है। इसको एट्रियम बोलते हैं और इनको वेंट्रिकल बोलते हैं नीचे वाले को। एट्रिया जो है, एट्रिया जो है वो दो ऊपर की हो गई और वेंट्रिकल दो नीचे की हो गई। ये चार तरह के चेम्बर्स होते हैं। यहाँ पे देख लीजिए ऐसा दिखता है हमारा हार्ट। ये एट्रियम हो गया राइट और लेफ्ट, और ये वेंट्रिकल हो गया राइट और लेफ्ट, ठीक है। और बीच में वाल्व्स होती हैं, वाल्व्स का काम हमने देख ही लिया, डायरेक्शन इधर उधर ना चला जाए, हार्ट में भी होती हैं। चलो हार्ट बीट की बात करते हैं। तो जो हमारे हार्ट है ना उसका भी वॉल, ठीक है, किसी एक स्पेशल टाइप के मसल से बना होता है। यहाँ पे NCERT में नहीं है पर मैं आपको बता देती हूँ, इस मसल का नाम है, इसको कार्डियक मसल कहते हैं। तभी ना कोई भी चीज़ हार्ट से रिलेटेड होती है ना उसमें कार्डिया लगा रहता है, कार्डिया वर्ड का मतलब होता है हार्ट, ठीक है। तो कार्डियक मसल जो है जो कार्ड आपने सुना है कार्डियक अरेस्ट आ गया, हार्ट में अरेस्ट हो गया, तो कार्डियक मसल्स होती हैं। ये मसल्स का काम होता है ये कॉन्ट्रैक्ट और एक्सपेंड करती रहती हैं। मतलब ये आ, मसल मैंने आप लोगों को समझाया था, मसल का काम होता है ना कॉन्ट्रैक्ट होना, रिलैक्स होना, इसी तरह से मसल काम करती हैं। तो ये मसल भी कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करती रहती है और ये रिदमिक होता है, मतलब कि एकदम एक के बाद एक, एक के बाद एक। तो इसी वजह से इसमें हार्ट बीट हमें सुनाई देती है, ठीक है। अभी एक इंस्ट्रूमेंट होता है स्टेथोस्कोप, ये भी एग्जाम में दिख जाता है। स्टेथोस्कोप के थ्रू हम सुन सकते हैं, ठीक है। स्टेथोस्कोप इस साउंड को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है, इस वजह से हम हार्ट ऑफ साउंड सुन, साउंड ऑफ हार्ट सुन पाते हैं। तो ये थी हमारी स्टेथोस्कोप की कहानी, ओके। हमने पल्स रेट देख लिया, हमने ये देख लिया, हमने वाल्व्स देख ली, हमने कैपिलरी देख लिया, हमने हार्ट देख लिया, हमने ये, अब हम थोड़ा एक ब्लड डोनेशन देख लेते हैं। NCERT में दिया, देखो बहुत सारे लोगों की ना डेथ इंडिया में इस वजह से हो जाती है क्योंकि ब्लड की कमी होती है। तो आप लोग भी वॉलेंट्री ब्लड डोनेशन करें, ये बहुत ही महान कार्य एक है, ठीक है। कन्यादान, रक्तदान, ये सारी बड़ी महान चीज़ें होती हैं। तो इसमें क्या होता है, ब्लड डोनेशन आप सोचते होगे ना अरे मैंने खून दे दिया तो बेहोश हो जाऊँ, बिल्कुल नहीं, हार्मलेस होता है, पेनलेस होता है और बहुत लाइफ बचा सकता है, ठीक है। बस आपको एक चीज़ इंश्योर करनी है, आप लोग हम यहाँ जैसे मैंने कहा हम रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स हैं, जो निडल यूज़ कर रहे हैं ब्लड डोनेशन के दौरान वो निडल नहीं हो ताकि कंटामिनेशन ना हो सके, ठीक है। डोनेटेड ब्लड बाद में स्टोर हो जाता है। और ब्लड की मैंने आरबीसी का हमने देखा भी था, बहुत छोटी सी लाइफ स्पैन है, तुरंत बन जाएगा, 150 दिन है मैक्स, तो कोई दिक्कत नहीं है। हमने हार्ट के चेम्बर्स देख लिए, ये रहा हमारा हार्ट का फिगर, इसमें NCERT में भी हम देख लेते हैं। इसके बाद हम लोग हार्ट बीट देख लिया, हमने स्टेथोस्कोप देख लिया हमने। अब हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो है कुछ और दूसरे एनिमल्स में भी, ठीक है। हमने ह्यूमन का देखा था, तो हम सर्कुलेटरी सिस्टम अदर एनिमल में देखें तो स्पॉन्जेस और हाइड्रा। स्पॉन्जेस जो है ना जिस किंगडम से बिलोंग करते हैं, एनिमल में भी होते हैं, जैसे प्लांट में मैंने आपको बताया था फाइलम होता है, सॉरी, तो फाइलम पॉरीफेरा में बिलोंग करते हैं स्पॉन्जेस। पॉरीफेरा में जो पॉरी मतलब होता है पोर्स, इनकी पूरी बॉडी पे छेद होते हैं। स्पॉन्जेस आपने देखा ना, स्पॉन्ज घर में भी स्पंज होता है, उसमें छोटे छोटे छेद होते हैं। तो एनिमल जैसे स्पॉन्जेस और हाइड्रा, ये कुछ पुराने हम पढ़ेंगे अच्छे से एनिमल किंगडम, उसमें हम देखेंगे ये बहुत ही सिंपल एनिमल्स है, इनमें किसी भी तरह का सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं होता है। तो आप सोचोगे फिर इनमें कैसे ट्रांसपोर्ट होता है, इसमें क्योंकि ये सारे पानी में रहते हैं तो ये पानी ही काम करता है जो हमारा ब्लड काम करता है यहाँ पे फूड और ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करने का, इवन वेस्ट भी बाहर निकालने का, इसीलिए इनमें कोई सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं होता। इनका सर्कुलेटरी सिस्टम हो गया पानी। और दूसरे एनिमल की अगर हम बात करें, अब हम एक्सक्रीशन की बात करेंगे। एक्सक्रीशन, ठीक है, हमने ट्रांसपोर्टेशन देख लिया। एक्सक्रीशन मतलब रिमूवल ऑफ वेस्ट, वेस्ट को रिमूव करने का। तो जो एक्सक्रीटरी सिस्टम होता है, अगर सोचो अगर हमारा वेस्ट बॉडी में ही एक्यूमुलेटेड रह गया ना तो क्या होगा ना, वो टॉक्सिक बन जाएगा कुछ देर के बाद, पॉइजन की तरह काम करेगा, इसलिए उसका रिमूवल इंपॉर्टेंट है। तो अब अगर हम लोग दूसरे एनिमल्स में एक्सक्रीशन देखें तो जो मछलियाँ होती हैं ना, जो पानी में रहते हैं, आपको ये चीज़ याद रखना, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एस्पेक्ट से, जो भी एनिमल वाटर में रहते हैं, एक्वेटिक एनिमल, वो एक्सक्रीट करते हैं अमोनिया, ठीक है, उनका एक्सक्रीटरी सब्सटेंस होता है अमोनिया। और हमारा क्या होता है, ह्यूमंस का होता है यूरिया, यूरिया ह्यूमंस का एक्सक्रीटरी सब्सटेंस होता है। और जो इंसेक्ट्स होते हैं या फिर लिजर्ड होते हैं या सांप होते हैं, इनका होता है यूरिक एसिड, ठीक है। तो इस तरह से हमने एनिमल्स के एक्सक्रीटरी सब्सटेंसेस के बारे में देख लिया कि एक्सक्रीट हो क्या रहा है, ओके, यूरिया देख लिया। अब हम लोग ह्यूमन के एक्सक्रीटरी सिस्टम अच्छे से डिटेल में देखते हैं, ओके। सबसे पहले अगर हम लोग ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम की बात करें तो ये भी सिस्टम है तो कुछ चीज़ों से मिलकर ही बना होगा। तो जो पहली चीज़ है वो है दो किडनी। हमारे एक्सक्रीटरी, ये रहा हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम, यहाँ पे रहे दो किडनीज, ठीक है। किडनी जो होता है उसके बाद होती है यूरेटर। यूरेटर एक पाइप मान लो जो किडनी से एक्सक्रीटरी सब्सटेंस लेके जा रहा है। ये पाइप कहाँ पे खाली हो रहा है, ब्लैडर में, इसको यूरिनरी ब्लैडर भी बोलते हैं। और फिर बाहर निकलने के लिए कोई ओपनिंग तो चाहिए ना जिसके थ्रू ये निकलेगा, उसको यूरिथ्रा बोलते हैं। तो ये पूरा हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम कंपोज कर रहा है, दो किडनी, दो यूरेटर, एक यूरिनरी ब्लैडर और एक ही यूरिथ्रा। चलिए, नाम से काफ़ी क्लियर नहीं है, यूरिनरी ब्लैडर, ब्लैडर जिसमें यूरिन हो। चलो, तो जो हम लोग रिमूवल होता है हमारे वेस्ट का, तो इस ये किसके थ्रू होता है, ब्लड में ही। ब्लड में ही वेस्ट प्रोडक्ट जो हम नहीं कह रहे थे वेस्ट का रिमूवल करता है, ब्लड में जो वेस्ट आता है उसको फिल्टर करती है। कौन करती है, हमारी किडनीज। और किडनीज कैसे करती हैं, ब्लड कैपिलरीज जो किडनी के अंदर ही होती हैं उसके थ्रू करती हैं। तो जब ब्लड रीच करता है किडनीज में तो इसमें क्या होता है, कुछ हार्मफुल और यूज़फुल दोनों सब्सटेंस है। ऐसा तो है नहीं कि सब खराब ही होगा, तो यूज़फुल को वापस भी तो एब्जॉर्ब कराना ज़रूरी है। तो ये भी काम करता है किडनी, एक्सक्रीशन तो करता है, साथ साथ हाँ, काम की चीज़ें एब्जॉर्ब भी करा लेता है, सोख भी लेता है, ठीक, ये आप याद रखेंगे। अब जो वाटर डिज़ोल्व होता है, जो वेस्टेड होता है वो पानी में डिज़ोल्व हो जाता है, तब वो बनता है यूरिन, लिक्विड होता है हम जानते हैं। और हमारी किडनी से यूरिन जो है यूरिनरी ब्लैडर और फिर यूरेटर, ये तो हमने देख लिया था, यूरेथ्रा से बाहर आ जाता है। अब ये देखो, ये है बहुत इंपॉर्टेंट सी चीज़, ये एज इट इज़ क्वेश्चन में आ जाता है। अभी आपको लगेगा ये क्या है, ये तो याद ही रह जाएगा, ऐसा नहीं होता, एग्जाम में क्वेश्चन ऑप्शन देखकर कंफ्यूज हो जाते हैं। देखो, एक नॉर्मल यूरिन जो होता है वो वन से वन पॉइंट एट लीटर होता है, चौबीस घंटे के अंदर ह्यूमन पास कर सकता है इतना यूरिन, ठीक है। उस यूरिन का कॉम्पोजिशन इंपॉर्टेंट है, नाइन्टी फाइव परसेंट वाटर, इतना ज़्यादा पानी होता है, टू पॉइंट फाइव परसेंट यूरिया होता है, टू पॉइंट फाइव परसेंट बाकी के वेस्ट प्रोडक्ट्स भी होते हैं, ठीक है। लेकिन सिर्फ यूरिन ही नहीं है जिस तरह से जिससे जो है वो रिमूवल होता है वेस्ट का, स्वेटिंग भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्म है एक्सक्रीशन का, जो हम पसीना निकलता है।
पसीने में पानी और नमक दोनों होता है। तो जब हम पसीना निकलता है ना शरीर से तो वो हमारी बॉडी को ठंडा कर देता है। एक ना अंदर की भी बॉडी टेम्परेचर होती है वो मेंटेन होनी चाहिए, तभी हमारे डाइजेशन, एक्सक्रीशन ये सब हो सके। तो उसको मेंटेन करने के लिए अगर अंदर की बॉडी हीटअप हो गई तो काम नहीं करेगा, तो यही तब वहाँ पे स्वेटिंग का यूज़ होता है। किडनी फेलियर जब हो जाता है कुछ लोगों में तो वेस्ट क्या होता है, उनकी बॉडी और ब्लड में एक्यूमुलेट होने लगता है, तब उनको आर्टिफिशियल किडनी की ज़रूरत पड़ती है। और ये जो पूरा प्रोसेस है जिसमें आर्टिफिशियल किडनी के थ्रू सब रिमूवल होता है, इसको हम लोग डायलिसिस बोलते हैं। तभी बोलते हैं ना ये किडनी डायलिसिस पे गया है, तब उसके मशीन उनकी किडनी की तरह काम करने लगता है, ठीक है। तो इस तरह से हमने एक्सक्रीटरी सिस्टम देख लिया। चलो अब हम NCERT में भी देख लेते हैं हमने क्या क्या कवर कर लिया। हमने किडनी कर ली, ब्लैडर कवर कर लिया, हमने देख लिया किस तरह से फिल्टरेशन होता है हमने। अच्छा चलो एक और चीज़ स्वेट के बारे में बता रही थी ना, जो ऐसे ही जब मटके की हम बात करते हैं तो मटका ये जो स्वेट है ना उसका एक एग्जांपल आप ऐसे भी समझ सकते हो कैसे ठंडा रखता है। जब आपने देखा हो गर्मी में मिट्टी के मटके रहते हैं, वो मिट्टी के मटके में पानी हमेशा ठंडा रहता है क्योंकि उसमें छोटे छोटे पोर्स होते हैं, छेद होते हैं, उसके थ्रू इवेपोरेट हो जाता है। इवेपोरेशन मैंने आप लोगों को समझाया भी था एक चैप्टर में कि कपड़ा भी जब हम डालते हैं बाहर तो वो इवेपोरेट होता है गर्मी से, और यही हमारी बॉडी में भी हो रहा होता है, ठीक है। हमने कॉम्पोजिशन ऑफ यूरिन देख लिया, हमने टाइप्स ऑफ एक्सक्रीटरी सब्सटेंसेस देख लिया, हमने डायलिसिस भी देख लिया। अब हम लोग क्या करेंगे, ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स देखेंगे। एनिमल तो हमने अच्छे से देख लिया, अब हम प्लांट्स के बारे में आ जाते हैं। चलो जब हम लोग प्लांट्स की, प्लांट्स भी हमारे भाई बंधु ही हैं। प्लांट्स जब हैं वाटर और मिनरल न्यूट्रिएंट कहाँ से लेते हैं, हमने पढ़ा है पिछले के चैप्टर में, सॉइल से लेते हैं, मिट्टी से लेते हैं। बट वो लेता कौन है, वो रूट लेता है। और वो कहाँ लेके जाता है ये न्यूट्रिएंट्स को, लीव्स में। और लीव्स इस न्यूट्रिएंट का क्यों यूज़ करते हैं, लीव्स बाद में इससे खाना बनाते हैं, पानी और कार्बन डाइऑक्साइड ले लेते हैं अंदर से और बाद में फोटोसिंथेसिस के दौरान कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन रिलीज कर देते हैं। ये तो हमने पढ़ ही लिया था। <clears throat> अब अगर हम transportation of water and mineral की बात करें तो प्लांट जो है वो फोटोसिंथेसिस करता है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग ना कमेंट सेक्शन में मेरे को बताएंगे कि जब हम लोग फोटोसिंथेसिस की बात कर रहे थे, फोटोसिंथेसिस पढ़ रहे थे, मैंने आप लोग को डिटेल में बताया था, तो फोटोसिंथेसिस में फूड प्रिपेयर होता है बट उसका एक बाई प्रोडक्ट होता है, तो उस बाई प्रोडक्ट का नाम मेंशन करेंगे, इंटरैक्टिव रखें, अच्छा भी लगेगा। चलो तो जब हम लोग transportation of water and mineral पढ़ते हैं तो प्लांट एब्जॉर्ब करते हैं वाटर और मिनरल रूट के थ्रू। रूट में क्या होता है, रूट हेयर होते हैं। ऐसे करके अगर हमारा रूट होता है तो उसमें छोटे छोटे रूट हेयर, मैंने आपको लास्ट के चैप्टर्स में भी दिखाया था, ऐसे छोटे छोटे रूट हेयर्स होते हैं, पढ़ा था हमने। तो जो रूट हेयर है उसका काम क्या है, उसका काम है सरफेस एरिया बढ़ाना। जितना सरफेस एरिया होगा उतना एब्जॉर्ब होगा पानी और उतना ही मिनरल में डिजॉल्व हो जाएगा और वो ऊपर की तरफ चला जाएगा। मैंने आप लोगों को सरफेस एरिया का भी एग्जाम्पल दिया था, वो कपड़े वाला कि कपड़ा जो हम लोग पसारते हैं गर्मी के टाइम पे, जब हम लोग कपड़ों को बाहर डालते हैं तो कपड़े जो हैं जितना आप उसको स्ट्रेच करके डालोगे उतना ज़्यादा उसमें होगा। तो ये हम सब जा चुकी हूँ। तो प्लांट में भी ना एक सिस्टम होता है जिसके थ्रू ट्रांसपोर्ट होते हैं, उसमें वेसल्स होते हैं जो पाइप की तरह होते हैं, ठीक है। ये वेसल्स जो होते हैं वो किसी टिश्यू के बने होते हैं। टिश्यू जैसे ब्लड भी कनेक्टिव टिश्यू था ना, इसमें होते हैं वैस्कुलर टिश्यू। प्लांट के टिश्यूज़ को हम लोग कह रहे हैं वैस्कुलर टिश्यू, ठीक है। ये स्पेशल तरह के वेसल्स होते हैं, ये स्पेशल सेल से बने होते हैं।
ओके, टिश्यू का क्या काम है, टिश्यू होता क्या है? टिश्यू ढेर सारे सेल जब मिल जाते हैं, हमने सेल भी देखा है, तो वो बन जाता है टिश्यू। खूब सारे सेल्स थे वो मिल गए तो टिश्यू बन गए, ठीक है, ये हो गया टिश्यू। ओके, अच्छा चलो मैं आप लोगों को लगे हाथों एक चीज़ बता देती हूँ। सेल, ढेर सारे सेल मिलेंगे तो बन जाएगा टिश्यू, ढेर सारे टिश्यू बन जाएंगे तो बन जाएगा ऑर्गन, ढेर सारे ऑर्गन बन जाएंगे तो बन जाएगा ऑर्गन सिस्टम। ऑब्वियसली सब कुछ सिस्टम से चलता है, और ढेर सारा ऑर्गन सिस्टम मिल जाएगा तो बन जाएगा पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म। ये होता है बॉडी प्लान हमारा, ठीक है। चलो ये मैंने ऐसे आप लोगों को समझाने के लिए बता दिया। तो जो, अ, वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम होता है प्लांट में, वो दो पार्ट, दो चीज़ों से बना होता है, जाइलम एंड फ्लोएम, ठीक है। दोनों का अलग अलग रोल है। जाइलम और फ्लोएम में सबसे पहले हम लोग जाइलम और फ्लोएम की एक फ़ोटो में दिखा देती हूँ आपको। ये जाइलम फ्लोएम में अच्छा सा वापस आऊँगी यहाँ पे। जब वैस्कुलर टिश्यू जाइलम की बात करते हैं तो जाइलम का काम होता है वाटर और मिनरल को ट्रांसपोर्ट करवाना, वो है जाइलम। मैंने तो इसको ऐसे याद किया था स्टार्टिंग में कि जाइलम में जल आता है तो उससे मैंने याद किया था, ठीक है। तो वाटर जो ट्रांसपोर्ट करता है वो जाइलम, और मैंने फ्लोएम को फल से किया था कि फल is food, तो जो फूड ट्रांसपोर्ट करता है जिस फ्लोएम, ओके। तो जब जाइलम की बात करते हैं, जाइलम एक कंटिन्यूअस नेटवर्क होता है चैनल का, जो रूट को लीफ से कनेक्ट करता है और फिर स्टेम और ब्रांचेस तक लेके जाता है, वहाँ तक आपका पानी पहुँचता है प्लांट्स में, तब जाकर फोटोसिंथेसिस हो पाती है, फूड बन पाता है। वैस्कुलर टिश्यू जो होते हैं जो फूड को ट्रांसपोर्ट करते होते हैं फ्लोएम, मैंने आप लोगों को बताया था। उसके अलावा जो है ना ट्रांसपीरेशन, हमने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा था ट्रांसपीरेशन। तो क्या सिर्फ हमारी बॉडी को ही चाहिए कूल होने की ज़रूरत? नहीं, प्लांट को भी तो चाहिए, वो भी तो एक ऑर्गेनिज्म ही है। तो यहाँ पे कूलिंग का प्रोसेस, वहाँ स्वेटिंग थी हमारी, तो स्वेटिंग, ह्यूमन का स्वेटिंग प्लांट्स के किसके काउंटर पार्ट में है? प्लांट के ट्रांसपीरेशन के काउंटर पार्ट में। ऐसा भी कभी क्वेश्चन दिख सकता है आपको। तो ट्रांसपीरेशन जो होता है उसमें वाटर इवेपोरेट होता है, हमने देखा था स्टोमाटा के थ्रू, जो कि लीफ की सरफेस पे होता है, उसको हम लोग ट्रांसपीरेशन बोलते हैं। ट्रांसपीरेशन में एक फोर्स, ट्रांसपीरेशन हो कैसे रहा, आखिर ये बाहर निकल कैसे रहा? जब आप पाइप से कुछ पीते हो पानी, स्ट्रॉ से अगर आप कुछ पानी पी रहे हो तो क्या होता है, सक्शन खींचते हो आप तभी तो पानी आता है, तो सक्शन हो रहा है ना। इसी तरह से सॉइल में भी एक सक्शन होता है, जिससे क्या होता है, लीव्स एक सक्शन क्रिएट करती है, जिससे क्या होता है ऊपर पानी आ जाता है और वो फिर लीव्स के थ्रू बाहर निकल जाता है और इससे अल्टीमेटली प्लांट ठंडा हो जाता है। अब कुछ NCERT की एक्स्ट्रा बिट्स थी जो NCERT के ही अंदर थी, ये देखो, चलो बट उससे पहले मैं आप लोगों को ये दिखा देती हूँ। ये जाइलम वेसल्स है, ये रूट हेयर है, किस तरह से पानी आ रहा है हमने देख लिया। और इसके अलावा मैं यहाँ भी आप लोगों को दिखाती हूँ जाइलम और फ्लोएम। ये देखो, ये रहा जाइलम। जाइलम से कैसे देख रहे हो किस तरह से पानी वगैरह जा रहा है एक ट्यूब्स के थ्रू, और फ्लोएम से खाना जा रहा है, ठीक है। आ, एक और चीज़ है जो इसमें नहीं दिया बट मैं आप लोगों को समझा दूँ, जाइलम में पानी सिर्फ एक डायरेक्शन में ऊपर जा रहा है, यूनी डायरेक्शनल है, जबकि फ्लोएम में ऊपर नीचे खाना दोनों जा रहा है, यानी कि बाई डायरेक्शनल है, दो वे फ्लो होता है, इसमें सिर्फ वन वे फ्लो होता है। ये एक्स्ट्रा चीज़ें हैं जो आप लोगों को याद रखनी है, ठीक है।
ओके, ये हमने देख लिया। अब आ, हम जो है वो आ चुके हैं कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स में जो NCERT में दी हुई हैं। पहला एक्स्ट्रा पॉइंट जो है वो ये है कि NCERT एक इंग्लिश फिजिशियन थे, ठीक है, इंग्लिश फिजिशियन थे जिनका नाम था विलियम हार्वी। विलियम हार्वी ने ना सर सबसे पहले ये डिस्कवर किया था कि ब्लड सर्कुलेशन में बहता है, ठीक है, बॉडी से हार्ट तक, हार्ट से बॉडी तक। लेकिन उससे पहले माना जाता था कि ब्लड ऑसिलेट कर रहा था, तो उनको मजाक में सर्कुलेटर बुलाने लगे सब कोई, और इस वजह से बड़े सारे पेशेंट भी उनके लूज हो गए। लेकिन डेथ से पहले लोगों ने उनके आइडिया को एक्सेप्ट कर लिया था, so he died a happy death. Okay, तो अक्सर यही होता है, जो बड़े-बड़े साइंटिस्ट कुछ बोलते हैं उसको पहले रिजेक्ट किया जाता है और फाइनली उसको एक्सेप्ट कर लिया जाता है। तो इस तरह से हमने विलियम हार्वी के बारे में देख लिया, आपने नाम याद रखना, सर्कुलेशन डिस्कवर किया था, और डायलिसिस भी हमने देख लिया था। आ, इस तरह से हमारा ये ब्लड वाला चैप्टर कंप्लीट होता है, transportation as well as excretion. अब हमारा, आप जानते हैं हम क्या करते हैं, we now practice, so let's practice. चलिए अब हम लोग प्रैक्टिस करते हैं। पहला क्वेश्चन जो आप लोगों के सामने है वो ये है कि बोमेन कैप्सूल और लूप ऑफ हेनले किस ऑर्गन से एसोसिएटेड है। तो मैं, मैं कभी-कभी जैसा करती हूँ, क्वेश्चंस के थ्रू आपको कुछ चीज़ें समझा देती हूँ, ठीक है। पहले तो मैं आपको इसका आंसर बता दूँ, इसका आंसर है बी, किडनी, ठीक है। Bowman capsule, loop of Henle, जब हम किडनी की बात करते हैं तो किडनी जो है वो भी इतना, इतना बड़ा ऑर्गन है, इतना बड़ा काम कर रहा है, तो वो ऐसे एक अकेले तो कर नहीं रहा होगा ना, तो उसके अंदर कुछ पार्ट्स होती हैं, ठीक है, जो ये पूरा फिल्टरेशन करवा रही होती है, उनको ही हम कहते हैं बोमेन कैप्सूल और लूप ऑफ हेनले। तो इसमें क्या होता है, जो किडनी होती है, देखो किडनी को ना रीनल ट्यूब भी अगर कभी वर्ड दिख जाए ना तो वो किडनी के लिए यूज़ होता है, ठीक है। तो किडनी जो होता है उसमें ना ट्यूब्स होती हैं, वही तो काम करवाएंगी। तो बोमेन कैप्सूल जो होता है वो इस तरह का कैप्सूल नुमा स्ट्रक्चर होता है, इसके अंदर कुछ ट्यूब्स जा रही होती हैं, कुछ वेसल जा रहे होते हैं, उसके अंदर जो है वो लूप ऑफ हेनले होता है, वो इस तरह का होता है, ये भी ट्यूब्स की ही एक लेवल है, और यहीं पे हो रहा होता है आपका फिल्टरेशन, ये रिमूव जा रहा होता है, वेस्ट आ रहा होता है। इसको हम लोग जब किडनी डिटेल में देखेंगे तो देखेंगे। तो ये लूप ऑफ हेनले होता है, हेनले साइंटिस्ट का नाम था इसीलिए लूप ऑफ हेनले। और बोमेन कैप्सूल ये रह गया, ये सारे मिल करके एक्सक्रीशन में मदद करते हैं। तो ये हमारे किडनी का पार्ट था, हो गया, ठीक है। हर ऑर्गन के भी अंदर पार्ट्स होती हैं, जैसे हमने हार्ट में देखा था कार्डियक मसल। उसके बाद जब हम लोग बात करते हैं तो हम लोग हीमोग्लोबिन की बात करते हैं। हीमोग्लोबिन अकर्स इन, हीमोग्लोबिन किस में होता है, बड़ा आसान से सवाल है, नहीं। हीमोग्लोबिन जो है वो एरिथ्रोसाइट में होता है, तभी तो वो रेड कलर का होता है।
हीम और ग्लोबिन के बारे में मैंने आप लोगों को बता ही दिया था। उसके बाद एक क्वेश्चन आया है कि कौन सा ऐसा ब्लड का पार्ट होता है, बॉडी का पार्ट होता है जो इन्फेक्शन से फाइट करने में मदद करता है। क्या था? WBC, exactly. Blood cells, जिनको सोल्जर ऑफ द बॉडी भी कहते हैं, मतलब हमारी बॉडी सोल्जर्स का क्या काम होता है? प्रोटेक्ट करना। तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन ये डब्ल्यूबीसी हो जाएगा। गुड। अच्छा, अब ब्लड का वॉल्यूम टोटल कितना होता है नॉर्मल एडल्ट में? ये जो होता है वो होता फाइव टू सिक्स लीटर्स, ठीक है। तो ये हमने देख लिया ब्लड का वॉल्यूम फाइव टू सिक्स लीटर। अच्छा, अब हम एक प्रीवियस ईयर में, प्रीवियस क्लास में हमने रेस्पिरेशन पढ़ा था, उसमें हमने डायफ्राम और रिब केज के बारे में देखा था। तो इससे एक क्वेश्चन है कि एक्सपिरेशन के दौरान जब बाहर निकल रही होती है हवा हमारी बॉडी से, तो डायफ्राम किस शेप का हो जाता है? तो ये आप लोगों का क्वेश्चन है प्रीवियस वाली क्लास है। मैं एक एक प्रीवियस क्वेश्चन भी आपसे सोच रही हूँ डालने का, इससे क्या होगा आपका रिविजन भी हो जाएगा। तो ये आपका हो गया question of the day, Q O D, right. तो ये क्यू ओ डी है, इसका आप लोग आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। अब एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, which among the following helps in circulation of blood. Blood के सर्कुलेशन में कौन मदद करती है? अब ये ना बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, देखो ये इसका आंसर होगा लिम्फोसाइट। अब बताती हूँ कैसे। देखो सर्कुलेशन ब्लड खुद कर रहा है, ठीक है, लेकिन इसके सर्कुलेशन में लिम्फोसाइट ही क्यों आंसर हुआ, एरिथ्रोसाइट या मोनोसाइट या ब्लड प्लेटलेट्स क्यों नहीं आंसर हुई? देखो मैं बताती हूँ। लिम्फोसाइट है क्या? लिम्फोसाइट हमें अभी आपको टाइप्स दिखा रही थी ना, बेसोफिल, मोनोफिल, न्यूट्रोफिल, लिम्फोसाइट भी उसमें था। ये एक डब्ल्यूबीसी का टाइप होता है, ठीक है। लिम्फोसाइट का काम होता है एक्सेस फ्लूइड जो हमारी सेल में होती है ना, उसको कलेक्ट करना और वापस से ब्लड स्ट्रीम में लेके चले जाना और फिर बाद में बाकी बॉडी में चले जाना। तो इसमें कर क्या रही है लिम्फोसाइट? ये सर्कुलेशन ही तो करवा रही है कॉन्सेंट्रेशन में। एरिथ्रोसाइट एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आरबीसी, किसके? ऑक्सीजन के, गैस न्यूट्रिएंट के सर्कुलेशन में। बट लिम्फोसाइट जो है वो एक्सेस वाले फ्लूइड को लेके जाती है, इसीलिए इसका आंसर लिम्फोसाइट होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। प्लेटलेट्स तो हमने देखा ही था, थ्रोम्बोसाइट छोटे होते हैं, कलरलेस होते हैं, छोटे छोटे फ्रैगमेंट्स में होते हैं ब्लड के, ठीक है। और थ्रोम्बोसाइट इसको क्यों बोलते हैं ना, throm thrombo is like in fragments, उसी से ये वर्ड बना है। और प्लेटलेट्स हमारे बोन मैरो में ही बनती हैं, ठीक है। मोनोसाइट की बात करी जाए तो मोनोसाइट टाइप ऑफ डब्ल्यूबीसी होता है जो इन्फेक्शन से फाइट करने में मदद करता है। ओके, चलो अब एक क्वेश्चन है, the only artery which carries deoxygenated blood. चलो देखो आर्टरीज और वेन्स में हमने देखा था आर्टरी का काम ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके जाना, लेकिन एक आर्टरी जो होती है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके जा रही होती है। भाई अब ये कौन सी है? ये है पल्मोनरी आर्टरी। पल्मोनरी आर्टरी जो है वो जब भी पल्मोनरी आर्टरी या पल्मोनरी वेन दिखे तो आपको याद रख लेना पल्मोनरी माने उल्टा हो गया, जो काम था ना आर्टरी का वो उल्टा हो चुका है यहाँ पे, वो वेन कर रही है और वेन का काम यहाँ पे आर्टरी कर रही है, तो वो वाली चीज़ है। तो पल्मोनरी देखते आपको दिमाग में ये चीज़ आ जानी चाहिए। तो क्वेश्चन ऑफ द डे तो आप लोगों ने देख लिया, ये लिम्फोसाइट आंसर है, ये भी आप लोगों ने देख लिया।
तो इस तरह से हमने ये पूरा चैप्टर जो है वो कर दिया। इसके अलावा मैं आ, मैंने सोचा है मैं एक दो और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप लोगों को आज की क्लास में दे दूँ, जो मुझे लगता है एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ब्लड से बहुत क्वेश्चन आते हैं। मैंने आप लोगों को डेंगू ये सब बता दिया था। एक चीज़ मैं आप लोगों को बताती हूँ, जो हीमोग्लोबिन में मैंने हीम वाला पार्ट बताया था वो किस फॉर्म में होता है, वो हीमैटिन के फॉर्म में होता है। तो ये चीज़ आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। हीमैटिन ये एग्जाम में एज इट इज़ दिख जाता है। ये हीमोग्लोबिन का पार्ट है, हीमोग्लोबिन हीमैटिन, ठीक है। उसके अलावा मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाह रही थी कि जब हम लोग सो रहे होते हैं ना, व्हेन वी आर स्लीपिंग, तो हमारी बॉडी में आरबीसी पाँच परसेंट गिर जाता है, ओके। तो ये चीज़ एक मेरे को लगी काम की कि आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्लॉटिंग ऑफ ब्लड को ना कोएगुलेशन भी बोलते हैं। Clotting is also known as coagulation. तो एग्जाम में कोएगुलेशन दिख जाए तो कंफ्यूज नहीं होना है, ये क्लॉट क्लॉटिंग है। और काम कौन करता है इसका, प्लेटलेट्स करती हैं, हमने देख ही लिया था। RBC is to WBC मैंने आप लोगों को बता दिया था। अच्छा, ब्लड का ना मैं आप लोगों को पीएच बता देती हूँ। ब्लड का पीएच भी एग्जाम में आ जाता है। ब्लड का जो पीएच होता है, पीएच मैंने आप लोगों को समझाया था क्या होता है। ब्लड का पीएच होता है 7.4, यानी 7 से थोड़ा सा ज़्यादा, यानी कि क्या हो गया, स्लाइटली एल्कलाइन। स्लाइटली एल्कलाइन होता है हमारा ब्लड। लेकिन फिर आप पूछोगे क्यों होता है, रटना नहीं है ना हमें। हमारा जो प्लाज्मा होता है उसके अंदर ना ये होते हैं कार्बोनेट प्रेजेंट होता है, और कार्बोनेट ऐसा कंपाउंड होता है ना जो पी बेसिक होता है। तो कार्बोनेट आयन की वजह से जो होते हैं हमारे ब्लड में, इस वजह से हमारा जो पीएच होता है वो थोड़ा सा एल्कलाइन की तरफ चला जाता है कार्बोनेट आयन की वजह से, ठीक। और ये होता है किसमें, प्लाज्मा में होता है, ओके। प्लाज्मा ब्लड का पार्ट है, ये तो हम देख ही चुके थे। पाँच से छः लीटर ब्लड होती है हमारी बॉडी में। फीमेल में अगर कहा देखा जाए ना, मेल और फीमेल की कंपैरिजन की जाए तो फीमेल में थोड़ा सा ब्लड जो होता है ना वो कम होता है, चार से पाँच लीटर होता है, मेल में थोड़ा सा ज़्यादा होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि फीमेल का बॉडी साइज छोटा होता है मेल के कंपेरिजन में, और फीमेल ज़्यादा बॉडी फैट स्टोर करती हैं इन कंपेरिजन टू मेल, ठीक है। मेल में थोड़ा बॉडी फैट परसेंटेज कम होता है लेकिन हाइट ज़्यादा होती है, इसलिए दे नीड मोर ब्लड। तो ये कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें थी जो आप लोगों को मुझे बताना था। चलो एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि which is known as graveyard of RBC. तो ये आप लोगों ने याद रखना है, ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी क्या होता है। Spleen is graveyard of RBC. Graveyard इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि आरबीसी यहाँ पे जाके डेथ हो जाती है आरबीसी की, ठीक है। बट बनता कहाँ पे, बोन मैरो में, हमने देखा था। तो ये चीज़ आप लोगों को याद रखनी है, कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देनी थी। Blood is really important for our exam. तो इस तरह से हमने NCERT कंप्लीट कर ली। ट्रांसपोर्टेशन वाले ये सारे हम जैसा कि देख रहे हैं हमने सारे कीवर्ड्स कर लिए हैं, हर चीज़ कंप्लीट किया है।
तो आप लोग पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें एंड कमेंट सेक्शन में बताएं आप लोगों को कुछ अगर नहीं समझ आया, कुछ नई चीज़ जाननी है, और प्लीज़ आंसर करें क्वेश्चंस के, लाइक कर दिया करें because you know it gives us some motivation and I hope you guys are enjoying this class because I really want कि हम सारे के सारे जो हैं बड़े बढ़िया से एग्ज़ाम को क्लियर करें और मज़े से पढ़ें। चलिए विद दिस आई कंक्लूड, मिलते हैं दूसरी क्लास में।